linear और nonlinear एलिमेंट्स, मतलब ऐसे समझते हैं। देखो यार, अब मान लो यहाँ पे एक वोल्टेज सोर्स है, ठीक है, एक वोल्टेज सोर्स है और ये रेजिस्टेंस है, और यहाँ पे आपने आई लिया हुआ है, मतलब लाइक कि करंट फ्लो हो रहा है जिसको आप मेजर कर रहे हो आई के थ्रू, ठीक है। अब आपने सपोज केस वन, केस वन आपने 10 वोल्ट क्या लगाया, वोल्टेज सोर्स, तो करंट की जो वैल्यू आई, करंट की जो वैल्यू रिफ्लेक्ट हुई, मतलब ए वैल्यू कितना था मुझे नहीं पता, करंट की वैल्यू जो रिफ्लेक्ट हुई वो हुई 5 एम्पियर, सपोज 5 एम्पियर। तो यहाँ से हमने जज किया, क्या जज किया जल्दी बोलो, एक वोल्टेज की वैल्यू 10 देने पे करंट की वैल्यू 5 आई, इसका क्या मतलब है? इसका सीधा सा मतलब है कि जो रेजिस्टेंस पे हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं उसकी वैल्यू कितनी है, 2 ओम। बोलो हाँ या ना? सिंपल सा मतलब यही है कि जिस पे हम परफॉर्म कर रहे हैं उसकी वैल्यू कितनी है, 2 ओम। अब केस 2 पे आ जाओ, केस 2 पे आ जाओ। अभी मैंने क्या किया, मैंने वोल्टेज को बढ़ा दिया, वोल्टेज को बढ़ा दिया, मतलब वोल्टेज को मैंने कर दिया 20 वोल्ट, वोल्टेज को कर दिया मैंने 20 वोल्ट। अब यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी हो सकती है, क्या हो सकता है कि जो आपका आई है वो कितना हो जाए, 10 एम्पियर। हो सकता है जो आपका करंट है वो कितना हो जाए, मान लो 8 एम्पियर, मान लो 8 एम्पियर, ठीक है, मान लिया कितना हो जाए 8 एम्पियर, कुछ भी हो सकता है, अब वो एलिमेंट ही है, कुछ भी हो सकता है। अब जब हमने दोनों से अब क्या करना चाहा, मतलब वोल्टेज हमने 20 लगा दिया, एक, एक केस में करंट 10 आया, दूसरे में मतलब 8 एम्पियर आया। अब हमने दोनों कंडीशन में क्या कैलकुलेट किया, वोल्टेज अपॉन करंट, मतलब वोल्टेज अपॉन करंट का रेशियो।
अभी बताओ फर्स्ट केस में वोल्टेज और करंट का रेशियो कितना आएगा? बोलो दो ओम। इसका मतलब क्या हुआ कि पहले जो एलिमेंट था उसका रेजिस्टेंस कितना था? दो ओम। तो मैंने जब वोल्टेज बढ़ाया उसके हिसाब से करंट बढ़ा, रेजिस्टेंस अभी भी कितना है? दो ओम। इसका मतलब क्या है कि ये जो एलिमेंट है दैट इज linear. समझ में आया? मतलब इसका जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, इसका जो रेजिस्टेंस है, वोल्टेज बढ़ाने की वजह से चेंज नहीं हुआ, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? Linear element. समझ में आया यार? linear किसे, जैसे बोलते हैं ना कि पेरेंट्स linear हैं, क्या मतलब इसका? पेरेंट्स linear होने का मतलब क्या है कि नॉर्मल सिचुएशन में आपसे अच्छा बिहेव कर रहे हैं, अगर आपने कोई छोटी सी गलती कर दी या कोई बड़ी गलती कर दी तब भी वो आपसे वैसा ही बिहेव कर रहे हैं, तभी आप क्या बोलते हो कि पेरेंट्स क्या हैं? linear. समझ पा रहे हो कि नहीं? अगर वो उस समय स्ट्रिक्ट बिहेव कर रहे हैं तब आप बेसिकली तब आपके मन में नहीं आएगा ना कि मेरे पेरेंट्स क्या हैं, linear हैं, मतलब लीनियंट हैं। यस या नो? समझ में आ रहा है नहीं? तो बिहेवियर का चेंज हो जाना that is the indication of non linearity. Simple ना, यस या नो? ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो, अगर आप V अपॉन आई का जब रेशियो निकालोगे तो लाइक कि ट्वेंटी अपॉन एट, ये कितना आ जाएगा? 2.5 ओम। तो वोल्टेज बढ़ाते ही, वोल्टेज बढ़ाते ही रेजिस्टेंस क्या हो गया? चेंज हो गया। तो क्या आप उसे आप linear बोलोगे क्या? कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हो गया? चेंज हो गया। अब वो कैरेक्टरिस्टिक चेंज होने के बहुत वजह हो सकते हैं कि हो सकता है टेम्परेचर की वजह से बढ़ गया हो, कि आपने वोल्टेज बढ़ाया तो टेम्परेचर बढ़ा होगा और R T equal to R naught one plus alpha delta T, तो रेजिस्टेंस बढ़ गया होगा तो करंट घट गया होगा। यस या नो? जो कंडक्टर का रेजिस्टेंस होता है वो टेम्परेचर पे डिपेंड होता है ना, R T equal to R naught one plus alpha delta T, मतलब टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टेंस बढ़ता है, किसका? कंडक्टर का। ये बात तो पढ़ी होगी ना आपने। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर कोई रजिस्टर है, कोई एलिमेंट है जिसका टेम्परेचर बढ़ने से रेजिस्टेंस बढ़ रहा है, तो क्या आप उसे linear एलिमेंट बोलोगे? नहीं बोलोगे। उसका थ्रू आउट द ऑपरेशन उसका जो बिहेवियर है वो क्या होना चाहिए? सेम होना चाहिए। अरे बात समझ में? तो इस केस में आप बोलो क्या बोलोगे? अगर फर्स्ट केस से इस केस में आ रहे हैं तो आप क्या बोलोगे? बोलो linear. बट अगर फर्स्ट केस से आपका ए वाला केस मिल रहा है तो इसे आप क्या बोलोगे? Non linear. क्लियर हुआ linear nonlinear का कॉन्सेप्ट? ठीक है, बहुत बेसिक यार, मतलब मैथमेटिकली तो अभी देखेंगे, कॉन्सेप्चुअली देखेंगे, बट आप ऐसे समझो ना कि एलिमेंट है, अगर उसका हम मान लो सप्लाई चेंज करने से, करंट चेंज करने से अगर बिहेवियर चेंज हो जा रहा है तो that is non linear. Simple सा मतलब है। डन। खैर, तो linear, linear and non linear element के लिए एक टेस्ट किया जाता है, ठीक है, होमोजेनिटी एंड एडिटिविटी, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि, अ, linear के लिए कंडीशन क्या-क्या है, तो होमोजेनिटी एंड एडिटिविटी, होमोजेनिटी और एडिटिविटी। अब होमोजेनिटी और एडिटिविटी का मतलब क्या है, अब वो हमारा अगला टास्क हो जाएगा। ऐसे समझो एक एलिमेंट है, अब ध्यान से समझेंगे, ये ट्रांजिएंट नहीं है, परेशान मत होना, बस यहाँ पे लाइक एट अ टाइम एक को रखना है, एक को हटाना है, उस तरीके से। जैसे देखो होमोजेनिटी का मतलब क्या है, अगर अभी इसको थोड़ा सा साइड में रखते हैं, इसको साइड में रखते हैं। होमोजेनिटी का मतलब क्या है कि अगर आपने यहाँ पे मान लो करंट कितना है I one, और यहाँ पे मान लो करंट कितना है आई, ठीक है। तो देखो होमोजेनिटी का मतलब क्या है कि अगर आप, अगर आप मतलब अगर पूछा जाए कि आर वन की वैल्यू क्या होगी तो आप क्या बोलोगे, V one upon I one, बोलो हाँ या ना, V one upon I one बोलोगे। अब होमोजेनिटी का मतलब क्या है कि अगर आप किसी कांस्टेंट नंबर से किसमें मल्टीप्लाई करते हो, सप्लाई वोल्टेज में, तो उसी सेम कांस्टेंट नंबर से किसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, रिस्पॉन्स में। नहीं समझ में आया? अरे ये बात अभी जस्ट थोड़ी देर पहले ही बात करी हमने, ध्यान दो। जैसे मैंने बोला कि एक केस है, मैंने इसको दस दिया तो ये कितना आया पाँच, तो आपने क्या बोला दो ओम। अब मैंने जब ये दस लिया था, अब मैंने इसमें दो से मल्टीप्लाई कर दिया, तो बताओ जरा वोल्टेज कितना हो जाएगा, बीस, बीस। अब बताओ अगर आपको पता है कि रेजिस्टेंस linear है तो दो लाने के लिए बताओ पहले वाला जो करंट था, पहले वाला करंट कितना था पाँच, उसमें किस नंबर से मल्टीप्लाई होना होगा, दो से होना होगा, नहीं होना होगा। अगर नहीं हुआ दो से तो मतलब ऑब्वियस सी बात है एलिमेंट linear नहीं आएगा। बोलो हाँ या ना, ठीक है। देखो ना लाइक कि दो, अभी दस मतलब हमने इस, इसको क्या कर दिया, बीस कर दिया। तो अगर आप चाहते हो कि ये दो आए तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे उसी नंबर से क्या होगा, मल्टीप्लाई।
और अगर ऐसा हो रहा है कि हम इसको बोलते हैं एक्साइटेशन, इसको बोलते हैं response, this is excitation, this is response. तो अगर हम किसी कांस्टेंट नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं एक्साइटेशन में तो सेम नंबर से मल्टीप्लाई होगा किसमें, रिस्पॉन्स में, तो अपन उस एलिमेंट को क्या बोलेंगे, मतलब कि किसको फॉलो कर रहा है वो, होमोजेनिटी को। समझ में आएगा? होमोजेनिटी रूल को फॉलो कर रहा है वो। डन, ठीक है, कि जिस नंबर से आप एक्साइटेशन में मल्टीप्लाई कर रहे हो उसी नंबर से रिस्पॉन्स में मल्टीप्लाई हो रहा है। और सही बात है ना, अगर आप सोच के देखो यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई हुआ, बट अगर यहाँ पे एक से ही मल्टीप्लाई हुआ तो बीस बटा पाँच कितना आ गया, चार। तो पहले दो आया था, अभी चार हो गया। क्या ये linear रहा क्या? नहीं रहा ना। समझ में आया क्या? तो this is the first condition, this is the first condition. Clear है बात? अब दूसरा क्या था, होमोजेनिटी समझ में आ गया। होमोजेनिटी का सिंपल सा मतलब है क्या कि अगर आप किसी कांस्टेंट नंबर से इनपुट में या एक्साइटेशन में मल्टीप्लाई कर रहे हो तो उसी कांस्टेंट नंबर से किसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, एक्साइटेशन में, सॉरी रिस्पॉन्स में। डन। उसके बाद दूसरा देखो, दूसरा क्या है आपका, एडिटिविटी। एडिटिविटी क्या है? एडिटिविटी क्या है? एडिटिविटी ये बोलता है कि अगर, अगर किसी एलिमेंट में किसी एक की वजह से रिस्पॉन्स I one है, किसी एक की वजह से रिस्पॉन्स I one है, और जब मैंने इसको चलाया तो रिस्पॉन्स इसमें कितना आया, I one. जब इसको मैंने सिर्फ अकेला चलाया तो कितना आया, I one. और फिर मैंने इसको बंद करके इसको चलाया तो रिस्पॉन्स कितना आया होगा, आई टू। तो होम एडिटिविटी ये बोलता है कि अगर आप दोनों साथ में चलाओगे तो पता है करंट इसमें कितना आना चाहिए, I one plus I two. बोलो हाँ या ना? समझ में आया? अगर आप दोनों साथ में चलाओगे तो इसमें करंट कितना आना चाहिए, I one plus I two. That is what, that is additive. Add कर रहे हैं ना, ऐड कर रहे हैं ना दोनों रिस्पॉन्स को, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, एडिटिविटी। समझ में आया क्या? ठीक है, तो इसमें जो टोटल रिस्पॉन्स हो जाएगा that is what, I one plus I two. कब? जब दोनों रिस्पॉन्स काम कर रहे होंगे, मतलब जब दोनों वोल्टेज काम कर रहे होंगे।
चलो अब लिख लेते हैं, होमोजेनिटी का मतलब लिख लेते हैं। समझ में आ गया? समझ में आ गया ना कि लाइक होमोजेनिटी और एडिटिविटी। अब उसी चीज को लिख लेंगे तो ज्यादा चीजें अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। तो लिखो होमोजेनिटी। अच्छा एक बात और, इस एडिटिविटी को और क्या बोलते हैं? सुपरपोजिशन या सुपर, हाँ ठीक, सुपरपोजिशन, क्योंकि सुपरपोजिशन थ्योरम भी कुछ नहीं, यही है जो बता रहा हूं ना मैं। इंडिविजुअल को, इंडिविजुअल को निकालना होता है, बाद में क्या कर देना होता है, ऐड कर देना होता है। सुपरपोजिशन थ्योरम यही होता है। खैर, तो होमोजेनिटी का डेफिनेशन लिखते हैं, लिखो जरा। If input of a system, if input of a system is scaled by, scaled मतलब multiply, is scaled by alpha, if input of a system is scaled by alpha, मतलब एक सिस्टम है, ये आपका इनपुट है, ये आपका आउटपुट है, that is any kind of system, ठीक है ना, that is any kind of system, ठीक है। तो what is meaning of homogeneity? अगर आप इनपुट को किसी नंबर से मल्टीप्लाई करते हो, अगर आप इनपुट को किसी नंबर से मल्टीप्लाई करते हो तो सेम नंबर से कहां पे मल्टीप्लाई हो जाएगा। क्लियर है बात? ठीक है, तो वही लिखेंगे, input of a system is scaled by a factor alpha, then output also get, then output also get scaled by, then output also get scaled by same factor, scaled by same factor, scaled by same factor, then system is said to be, then system is said to be obey, then system is said to be follow principle of homogeneity, then system is said to be follow principle of homogeneity. समझ में आ गया? समझ में आ गया कि लेकिन अगर इसी किसी नंबर से अल्फा से मल्टीप्लाई करते हैं तो आउटपुट में भी क्या हो जाए, अल्फा से मल्टीप्लाई, ठीक है ना।
और दूसरा क्या है, जैसे देखो दूसरा क्या था, एडिटिविटी। जैसे मान लो ए एक्स वन टी था, ए वाई वन टी था, उसी सेम सिस्टम में मैंने क्या किया, एक दूसरा इनपुट दिया, suppose that is what X, X two T, और यहाँ पे क्या आना था फिर वाई टू टी। मतलब एक बार वी वन को चलाया था तो उसमें रिस्पॉन्स आया होगा, एक बार वी टू को चलाया तो उसमें रिस्पॉन्स आया होगा। अब अगर हम दोनों को चलाएँगे, दोनों को मतलब इनपुट दोनों दे दो आप, x one T plus x two T, अगर हम दोनों को चलाएँगे तो जो रिस्पॉन्स आना चाहिए वो भी दोनों का ही आना चाहिए। लाइक व्हाट, बोलो जल्दी, बोलो यार, y one T plus y two T, that is what, that is बोलो एडिटिविटी। क्लियर, लिख लेंगे। If sum of two input is applied, if sum of two input is applied, sum of two input is applied and output of system is, and output of system is sum of the corresponding outputs, sum of the corresponding output, then system is said to be follow, then system is said to be follow additivity or superposition. Then system is said to be follow additivity or super principle of additivity or superposition. ठीक है, अब इन दोनों को कंबाइन कर दें तो अगर इन दोनों को फुलफिल कर रहा है सिस्टम तो उसी को अपन क्या बोल देते हैं कि सिस्टम इज व्हाट, linear. अगर इन दोनों कंडीशन को फुलफिल करे तब अपन क्या बोलते हैं सिस्टम को linear. तो यहाँ पे नोट करके लिख लेंगे, if above two principle are followed by element या सिस्टम जो भी लिख लो, if above two above two principles are followed by element और system.
then it is said, then element is said to be linear, then element is said to be linear. और अगर, अगर नहीं कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, nonlinear. ठीक है, if not then system is nonlinear, if not then system is nonlinear. समझ में आ गया? ठीक है, तो अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि अच्छा linear के एग्जाम्पल्स क्या-क्या हो सकते हैं, linear के एग्जाम्पल्स क्या-क्या हो सकते हैं, तो जो रजिस्टर है, इंडक्टर है, कैपेसिटर है, ये तीनों ही आपके क्या हैं, linear. ठीक है ना। तो लिखो जरा, एक काम करो, आप एक साइड लिखो, अ, मतलब डिफरेंस लिखते हैं, एक, एक कॉलम में लिखो linear, एक कॉलम में लिखो nonlinear, तो वहाँ पे और अच्छे से समझ में आ जाएगा। बेसिक मतलब समझ में आ गया। linear का मतलब linear किसी भी एलिमेंट को linear तभी बोलेंगे जब वो दो कंडीशन को फुलफिल करेगा। कौन है वो दो कंडीशन, बोलो यार, कौन है वो दो कंडीशन? होमोजेनिटी और एडिटिविटी। ठीक है, होमोजेनिटी का मतलब अगर हम इनपुट में किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो उसी नंबर से किसमें मल्टीप्लाई हो जाना चाहिए, आउटपुट में। ठीक है ना, that is meaning of homogeneity. और एडिटिविटी मतलब अगर इंडिविजुअल रिस्पांस को ऐड करें, इंडिविजुअल इनपुट को ऐड करें, तो जो रिस्पांस होना चाहिए वो इंडिविजुअल के आउटपुट का सम होना चाहिए। समझ पा रहे हो ना? ठीक है, खैर तो डिफरेंसेज अगर हम देखें linear network and nonlinear network में, तो क्या-क्या हो जाएगा। तो जितने भी ओमिक र-, जितने भी ओमिक एलिमेंट होते हैं, जितने भी ओमिक एलिमेंट होते हैं, दोज आर linear एलिमेंट्स। इसके अलावा linear नेटवर्क में क्या जो उनका कैरेक्टरिस्टिक्स आएगा, जो उसका कैरेक्टरिस्टिक्स आएगा, that is also linear. V I characteristics is linear. अब V I characteristics is linear, इसका क्या मतलब है? देखो अब बताओ, ये क्या है V और ये क्या है आई। तो ये जो एलिमेंट है बताओ linear है nonlinear है? linear. समझ आया नहीं? ये जो वी आई कैरेक्टरिस्टिक जिस भी एलिमेंट का है वो एलिमेंट क्या है, linear या nonlinear? linear. ठीक है, ओके। और यहाँ पे क्या लिखेंगे, नॉन ओमिक element does not follow linear characteristics या फिर linear कैरेक्टरिस्टिक्स। क्या मतलब इसका? जैसे मान लो मैंने कोई ग्राफ दे दिया वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स का, this is V, this is I, this is what, linear non linear? V I characteristics that is what, non linear, yes या नो? समझ में आ रहा है कि नहीं? जैसे एक ऐसे देखो, ये किसका कैरेक्टरिस्टिक्स है बताएगा कोई? क्या ये डायोड, डायोड का वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ। तो डायोड क्या हुआ, linear non linear? Non linear, yes या नो? ठीक है, ओके, linear या nonlinear, linear या non linear. This is linear, this is non linear, and what about this, that is non linear. क्योंकि आप ऐसे देखो ना, इसका जो इक्वेशन होता है that is what, y is equal to m x plus c. तो अगर आप इनपुट में अल्फा से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या ये पूरे फंक्शन से मल्टीप्लाई होगा क्या? सी तो बच जाएगा ना। आपने क्या बोला एडिटिव, अ, होमोजेनिटी के लिए कि अगर आप किसी नंबर से इनपुट में मल्टीप्लाई कर रहे हो तो उसी सेम नंबर से कहाँ होना चाहिए, आउटपुट में। तो देखो ना, अगर मैंने इनपुट में मल्टीप्लाई कर दिया अल्फा, तो अल्फा एम एक्स प्लस सी, तो क्या मैं यहाँ से अल्फा कॉमन ले सकता हूँ क्या? नहीं। बट अगर मैंने ऐसे लिखा होता y is equal to m into x, तो देखो जरा, अगर मैंने मल्टीप्लाई किया किधर, यहाँ पे अल्फा से, अल्फा एम एक्स, तो ऑब्वियस सी बात है ये अल्फा से यहाँ भी क्या हो जाएगा एक तरीके से, मतलब यहाँ पे मल्टीप्लाई, जैसे या फिर ऐसे समझो कि देखो यहाँ पे ये दोनों क्या हो जाएँगे, कैंसिल हो जाएँगे। बट यहाँ पे अगर मैं यहाँ भी मल्टीप्लाई कर दूँ, यहाँ भी मल्टीप्लाई कर दूँ, इनपुट में भी और आउटपुट में, तो कैंसिल हो रहे हैं क्या?
देखो ना, ए पहले था, मैंने इनपुट में अल्फा से मल्टीप्लाई किया, मुझे पता है आउटपुट में भी किससे मल्टीप्लाई होना चाहिए, अल्फा से। तो अगर मैं इसको हटा भी दूं तो क्या मेरा एक्सप्रेशन चेंज हो रहा है? नहीं। बट यहाँ पे देखो, अब ए मेरा पहले एक्सप्रेशन था y equal to m x plus c, मैंने क्या किया, अल्फा से मल्टीप्लाई कर दिया इनपुट में। अब, अब उसी अल्फा से किस में मल्टीप्लाई हो जाना चाहिए था, y में। तो क्या अभी मैं इसे कैंसिल कर सकता हूं? बस ये बता दो मुझे। यहाँ पे c है ना जो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, इसलिए एलिमेंट क्या है, ए कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, nonlinear, ठीक है ना। बाकी और डिटेल में पढ़ेंगे, इस, इसको बताने का अलग नजरिया होता है, वो सिग्नल एंड सिस्टम में होता है, ठीक है ना। तो वहां पे देखेंगे अपन तरीके से, ठीक है ना, AE के, AE के सिलेबस में है वो सारी चीजें, तो सब देखेंगे। फिलहाल अभी आप ये समझ में आया नहीं कि अगर स-, मतलब कंक्लूजन क्या निकला, कंक्लूजन क्या निकला कि हम सिस्टम को linear तभी बोलेंगे जब आपका जो ग्राफ है वो कहां से जाए, ओरिजिन से जाए। बोलो हाँ या ना। ओरिजिन से जाना कंपलसरी है, ओरिजिन से जाएगा तभी हम उसे क्या बोलेंगे, linear, अदरवाइज linear नहीं बोलेंगे। डन, ठीक है। तो याद रखना आप ये वाला कैरेक्टरिस्टिक इसमें ड्रॉ कर लेना, nonlinear वाले में ना, चलो ठीक है। तो जो linear एलिमेंट होता है इट ओबे सुपरपोजिशन थ्योरम, लिख लो, it obey superposition theorem. Linear network में लिख लेना इट ओबे सुपरपोजिशन थ्योरम। और nonlinear में आप क्या लिख लोगे, do not obey superposition theorem, do not obey superposition theorem. Clear है क्या? इसके अलावा एग्जाम्पल में क्या क्या लिखोगे linear नेटवर्क में, resistor, inductor, capacitor, these are what, linear network, ठीक है ना, सॉरी linear एलिमेंट्स। एक मिनट यार, यहाँ पे नेटवर्क मत लिखना, एलिमेंट्स लिखो ना, क्योंकि हम एलिमेंट्स के बारे में बात कर रहे हैं। वो बात अलग है कि एक ऐसा नेटवर्क जिसमें सारे linear एलिमेंट हो उसे अपन क्या बोलेंगे, linear नेटवर्क ना, ठीक है। खैर बहुत माइनर सा डिफरेंस है एलिमेंट्स और नेटवर्क में। खैर तो R L C these are what, linear elements, और जितने भी सेमीकंडक्टर डिवाइसेज हैं वो सारे क्या हो जाएंगे, nonlinear. लाइक मॉसफेट हो गया, पावर, अ, ट्रांजिस्टर हो गया, थायरिस्टर हो गया, डायोड हो गया, जो भी सेमीकंडक्टर डिवाइस से बना हुआ है वो सारे क्या बन जाएंगे, nonlinear एलिमेंट्स। क्लियर है क्या?
ठीक है, तो मतलब अगर ऐसा ग्राफ आ गया तब क्या बोलोगे आप उसे, linear non linear, that is non linear, ठीक है ना, दैट इज nonlinear. तो ये छोटी छोटी बातें अपन याद रखेंगे क्योंकि हर जगह यूज होता है। जैसे अभी फिर क्या होता है ना, हम रट रहे होते हैं, जैसे मैंने, मैं जब जाऊँगा आपको बताऊँगा, जैसे मेजरमेंट में मैंने बोला कि पीएमएमसी का जो रिस्पॉन्स होता है दैट इज linear. अगर आपको linear का मतलब नहीं समझ में आया फिर आपको बस वो रटने वाली चीज़ हो जाएगी। या फिर मैं बोलूँगा कि डायोड इज nonlinear, अब आपको जब मैं बोलूँगा कि डायोड इज nonlinear आपको समझ में आ जाएगा कि nonlinear का मतलब क्या है कि वी और आई का कैरेक्टरिस्टिक्स एक सिंपल सा ग्राफ तो नहीं होगा, या यस या नो, मतलब वी और आई का वेरिएशन देखो ना कि वी और आई का वेरिएशन कुछ ऐसा हो रहा है, ठीक है, कि एक लिमिट तक, एक वोल्टेज तक तो आता ही नहीं है, यही वोल्टेज है ना वो 0.7 फॉर सिलिकॉन, 0.3 फॉर जर्मेनियम, यहाँ तक को रिस्पॉन्स मतलब यहाँ सॉरी ये होता है, वैसे तो डायोड में ये होता है, ठीक है ना, आई बी कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, बी आई कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं होता, बट डजेंट मैटर, ग्राफ तो एक ही, एक ही बात है ना, आई बी लिखो या फिर मतलब, ठीक है, तो आई बी, तो यहाँ पे क्या होता है 0.7 volt that is for silicon, 0.3 for germanium. तो अपन क्या देखते हैं कि 0.7 तक तो करंट आ ही नहीं रहा, जबकि अगर वो linear होता तो उसी रेशियो में आगे आना चाहिए था। उसके बाद क्या हो रहा है, सडनली फिर बहुत ज़्यादा हो जा रहा है। इधर बैक रिवर्स में देखो तो वोल्टेज कितना भी बढ़ा लो करंट आ ही नहीं रहा है, और सडनली क्या हो जाता है, जब उसका ब्रेकडाउन हो जाता है तो करंट सडनली क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा हो जाता है रिवर्स में। तो वो सारी चीज़ें एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स के पार्ट है, तो उसमें देखेंगे, ठीक है। तो उम्मीद है आपको एक्टिव, पैसिव और linear और nonlinear ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है यार। चलो कंटिन्यू करते हैं कल।